महोबा जनपद के कुलपहाड़ में आज अधिवक्ताओं और टीवी पत्रकारों के बीच मैत्री क्रिकेट मैच का आयोजन हुआ। इस मैच का शुभारंभ सांसद कुंवर पुष्पेंद्र सिंह चंदेल द्वारा खिलाड़ियों का परिचय प्राप्त किया गया। मैच में टीवी पत्रकारों ने उनचास रनों से जीत हासिल कर अधिवक्ताओं को शिकस्त दी है। संयुक्त मीडिया क्लब के बैनर तले खेले पत्रकारों को सांसद ने जीत की ट्रॉफी दी, जिससे पत्रकारों का उत्साह देखने लायक था। इस मौके पर सांसद से कुलपहाड़ में खेल मैदान की मांग अधिवक्ताओं ने की, जिस पर सांसद ने हर संभव प्रयास करने का भरोसा दिया। आपको बता दें, जनपद के कुलपहाड़ कस्बे में आज बार एसोसिएशन और संयुक्त मीडिया क्लब के बीच एक दिवसीय मैच का आयोजन हुआ। अधिवक्ता और टीवी पत्रकारों के बीच हुए इस मैत्री मैच में पत्रकारों ने अधिवक्ता टीम को उनचास रनों से करारी शिकस्त दी। मैच का शुभारंभ हमीरपुर महोबा लोकसभा के सांसद कुंवर पुष्पेंद्र सिंह चंदेल ने दोनों ही टीमों के खिलाड़ियों का परिचय प्राप्त कर किया। इसके बाद अधिवक्ता टीम के कप्तान दिलीप यादव और पत्रकार टीम की तरफ से वरिष्ठ पत्रकार विराग पचौरी, भगवान दीन यादव, अमित श्रोतीय ने टॉस किया, जिसमें टॉस जीतकर पत्रकारों ने पहले बल्लेबाजी की। पत्रकार टीम के कप्तान इरफान पठान की अगुवाई में खेले गए इस मैच के पहले बल्लेबाजी करते हुए पत्रकारों ने 15 ओवर खेलकर एक सौ उनतालीस रन बनाए, जिसमें भारत त्रिपाठी ने तीन गेंदों में दो चौकों की मदद से 10 रन बनाए, जबकि नानू जुबेर अहमद ने 14 रन बनाकर योगदान किया। इसके अलावा मोहम्मद सलीम, रविंद्र, वाहिद अहमद, इमरान खान, अफसर, शहनवाज कौशल और सारिक ने भी बेहतरीन पारी खेली। पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ उनतालीस रन का लक्ष्य अधिवक्ताओं को पत्रकारों ने दिया था, जिस पर अधिवक्ता पंद्रहवें ओवर में ही ऑल आउट हो गए। अधिवक्ताओं की तरफ से दिलीप यादव, अनिल पाठक, ब्रजेंद्र द्विवेदी, विजय सग्गी यादव ने बैटिंग करते हुए लक्ष्य को पाने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। इस मैच में फील्डिंग के दौरान भारत त्रिपाठी ने दो ओवर में चार रन देकर तीन विकेट लिए हैं। वहीं नानू जुबेर ने तीन विकेट, वाहिद ने दो विकेट लेकर बेहतरीन प्रदर्शन किया, जबकि विकेट कीपर की जिम्मेदारी निभा रहे अफसार अहमद ने प्रदर्शन की दर्शकों ने जमकर प्रशंसा की है। इस क्रिकेट मैच में भरत त्रिपाठी को मैन ऑफ the match घोषित किया। इस मौके पर सांसद पुष्पेंद्र सिंह चंदेल ने कहा कि खेल के मैदान से टीम भावना की प्रेरणा से खेलें, साथ ही मिलकर काम करने का जज्बा और पैदा होता है और पता चलता है कि टीम की ताकत क्या होती है। इसी भावना से यदि मिलकर काम किया जाए तो देश हमारा हर क्षेत्र में आगे होगा, इससे इनकार नहीं किया जा सकता।
बतौर अतिथि मौजूद रहे कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष चक्रपाणि त्रिपाठी, भाजपा जिलाध्यक्ष अवधेश गुप्ता, पंकज तिवारी व गौरव शंकु वाजपेयी ने भी इस मैत्री मैच की प्रशंसा कर पत्रकार टीम को जीत की बधाई देकर हौसला बढ़ाया। वहीं कुलपहाड़ में खेल का मैदान न होने पर सांसद ने चिंता जताई। अधिवक्ताओं की मांग पर जल्द से जल्द कुलपहाड़ कस्बे में खेल मैदान की व्यवस्था किए जाने का आश्वासन दिया। मैच में एम्पायर मनोज रावत, सत्या चौधरी रहे। कमेंट्री मलखान सिंह और राकेश अग्रवाल ने की। आयोजित मैच में प्रेस क्लब यूपी के जिला अध्यक्ष रमाकांत मिश्रा, आनंद द्विवेदी, कफील अहमद, गुलाब सिंह, मुजीद खान, धर्मेंद्र कुमार, राहुल कश्यप, अखिलेश द्विवेदी, शहबाज राइन, विजय साहू आदि लोग मौजूद थे।
आज अपना मतलब इस महाविद्यालय के प्रांगण में अपने सभी अधिवक्ता बंधु और सभी हमारे पत्रकार बंधु, दोनों लोगों ने अपना समय निकाल करके जो क्रिकेट का जो आयोजन किया, यहाँ पर बहुत शानदार जो टूर्नामेंट हुआ। इस कार्यक्रम के लिए मैं अपने सभी पत्रकार बंधुओं को, सभी अधिवक्ता बंधुओं को मैं आभार प्रकट करता हूँ और मैं समझता हूँ कि खेल के मैदान से हम लोगों को बहुत प्रेरणा मिलती है। एक टीम भावना से काम करने का जज्बा पैदा होता है और टीम की क्या ताकत होती है इसका एहसास भी होता है। और मैं समझता हूँ अगर यही भावना से हम लोग अगर मिल करके काम करें तो देश हमारा हर क्षेत्र में प्रगति कर सकता है।
सर खेल का मैदान नहीं है क्या कहना चाहेंगे सर कुलपहाड़ के लिए?
हाँ, उसके लिए हम लोग निश्चित रूप से प्रयास करेंगे। बाबूजी ने भी बताया कि कुछ उड़ान चक बनाए गए, कुछ इस प्रकार की बातें उस समय की, तो अगर उस पर कोई लगता है कि उसको ठीक किया जा सकता है तो उसको हम लोग मिल करके ठीक करेंगे।
क्या संदेश देना चाहेंगे ऐसे आयोजन को लेकर?
भाई ये आयोजन होते रहना चाहिए, सभी लोगों में होने चाहिए, हँसी खुशी खेल। आज अपने भारतीयों का हमेशा आप देखेंगे तो हम लोगों का विटामिन विटामिन डी की कमी रहती है हमेशा, धूप हम लोगों को मिलती नहीं है और जाड़े के में के समय तो खेल के मैदान से हम लोगों को जुड़े रहना चाहिए। जैसे आप देखते हैं इस समय पूरे गांव-गांव में अखाड़े खुद करके दंगल का आयोजन होता है, बहुत अच्छी चीज़ है। पहलवान वहाँ लंगोटा कस के मैदान में उतरते हैं और हज़ारों लोग ग्रामवासी धूप में खड़े होकर के कार्यक्रम देखते हैं। तो मैं समझता हूँ ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं साइंटिफिक भी हैं, खिलाड़ी को भी प्रोत्साहन होता है, कराने वाले आयोजकों को प्रसन्नता होती है और जो क्षेत्रवासी जो ग्रामीण होते हैं उन सब लोगों को भी एक बार मिलने जुलने का अवसर प्राप्त होता है।
लगा है।
आज हम लोगों के बीच एक सद्भावना मैच बार एसोसिएशन कुलपहाड़ और संयुक्त मीडिया क्लब महोबा के द्वारा बहुत एक शानदार मैच खेला गया, जिसमें बहुत ही रोमांचक मैच के बाद भी 48 रनों से तहसील कुलपहाड़ बार एसोसिएशन को शिकस्त मिली। हमारा ये तीसरा मैच था। बार एसोसिएशन टीम ने अभी नई क्रिकेट की टीम का गठन किया है और अच्छी टीमों के साथ खेलने का मौका मिला और उसमें सुधार के पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। हमारे अधिवक्ताओं और सीनियर अधिवक्ताओं ने बहुत ही हमारा साथ दिया और उनके मार्गदर्शन में टीम का चयन किया गया और उन्होंने कहा कि वकालत के साथ खेल भी ज़रूरी है और एक शारीरिक और योग के साथ खेल भावना का प्रदर्शन इस एसके महाविद्यालय ग्राउंड पर खेला गया। हम इसमें उपस्थित सभी अपने जितने भी हमारे सहयोगी थे उनके लिए हृदय से उनको साधुवाद।
महोबा से अशोक वर्मा की रिपोर्ट।